सुहे वाट्सप गाईस, स्वागत दे आप सभी का आपके पनी यूट्व चैनल डीटेलर भाई में गाईस करन महरा को कौन नहीं जानता, ये लगबग हर घर में नैतिक के नाम से फैमस हैं गाईस, आज हम आपको इस वीडियो में करन महरा की रियल लाइप स्टोरी एंड वायोग्राफी बताएंगे तो गाईस, अगर आपको भी जानना है, तो हमारे साथ इस वीडियो को एंड तक जरूल देखें और गाईस, अगर आप भी करते हो करन महरा को पसंद तो इस वीडियो को लाइक जरूल करते हैं तो चली शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो तो जैसा की गाईस, करन महरा एक बारतिया मॉडल और टेलिबिजन अविनेता हैं इन्हें मुखे रूप से छोटे परदे के उद्योग में इनकी भूमिका के लिए जाने जाते हैं करन महरा का जरम 10 सितंबर 1982 को जालंदर पंजाब भारत में हुआ था इन्होंने अपनी स्कूली सिक्षा नॉडा के एपीजे स्कूल से की थी अविनेता ये रिस्ता क्या कहलाता है में नैतिक सिंगानिया की भूमिका के लिए प्रसिद्धू हुए इन्होंने अपने करियर के सुरुआती दिनों में भिविन बैंकों के और संस्ताओं के लिए एड़टाजमेंट में काम किया करन महरा जी के पास उनके अच्छे अविनेता होने के अलावा एक फैसन डिजाइनर भी है इन्होंने फैसन डिजाइनिंग नेशनल इंस्टिटूट और फैसन टेकनलोजी न्यू देली से सीखी और गाईस इन्होंने राजकुमार, हिरानी, गोपाल वर्मा जैसे बड़े बॉलीबोर्ड डायरेक्टर के साथ एक असिस्टेंट के रूप में भी काम किया है अविनेता ने बर्स 2008 में फिल्म लव स्टोरी 2050 में अपनी पहली उपस्तिती दर्ज की करन जी ने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखने के बाद मॉडलिंग करना भी सिरू कर दिया और बोच से टी भी एड़िटाइजमेंट में काम किया उसके बाद बर्स 2009 में इनकी किसमत बदल गई क्योंकि इन्हें स्टार प्लस के लोगप्रिय टेलिविजन सो ये रिस्ता क्या कहलाता है में नैतिक सिंगानिया का मुख्य किरदार करने को मिला इस सो में मुहसिन खान सिवांगी जोसी और पारुल चोहन जैसे सितारे हैं काईस करन जी को एक्टिंग के अलावा डांसिंग भी बहुत पसंद है साल 2012 में इन्होंने अपनी खुपसूरत पत्नी निसा रावल के साथ एक डांस रियलेटी सो में भी भाग लिया था इसके बाद वर्स 2016 में इन्होंने सबसे कॉंटरबर्सियल एंड पॉपुलर सो बिग बॉस सीजन 10 में भाग लिया एंड गाईस आपको पता ही होगा इस सो के हुष्टेड बॉलीबुट के सुपरस्टार सलमान खान थे और गाईस इनके सैकल अकार हीना खान और रोहय मेहरा ने भी इस रियलेटी सो बिग बॉस में भाग लिया था एंड गाईस ब बात करें करण मेहरा जी की फैमली की तो गाईस ये हैं करण मेहरा जी के फादर जैसा की आप देख सकते हो और गाइस इनका नेम है अजय महरा और ये एक जाने माने बिजनिसमेन है और गाइस ये है करन महरा जी की मदर जो की एक रेगुलर होम मेकर है और गाइस इनका नेम है बेला महरा और गाइस इनके एक बिर्दर भी है जैसा कि आप देख सकते हो ये हैं करन महरा जी के रियल बिर्दर एंड गाइसन का नेम है कुनाल महरा गाइस करन महरा अभी प्रिजेंट में मुंबई में रह रहे हैं और अपने परिवार के साथ बहुत करीबी हैं और गाईस करन जी के परिवार ने उनके करियर से जुड़े हर फैसले में उनका सपोर्ट किया है और ये उनके परिवार और पतनी के समर्थन के कारण ही करन टीवी इंडिस्टी में नाम बनाने में सक्चम हुए है गाईस अब बात कर ले करन महराजी की बाइफ एंड अफेर्स के बारे में तो गाईस करन ने अविनेत्री निसा रावल से साधी की है वे पहली बार अविनेत्री से 2008 में फिल्म हस्ते हस्ते के सैट पर मिले थे करन एक फैसन ग्रेजुएट होने के नाते फिल्म के पूरे कलाकारों के लिए स्टालिस्ट के रूप में नेकुत किये गए थे गाईस हम आपको बता दें करन को निसा के साथ पहली नजर में प्यार हो गया था हाला कि निसा के लिए उनके प्यार में पढ़ने के लिए थोड़ा समय लगा लेकिन सुटिंग सुरू होते ही वे अच्छे दोस्त बन गए और कुछ समय बाद उनकी दोस्ती प्यार में बदल गई लगबग लंबी समय तक डेटिंग करने के बाद 24 नवंबर 2012 को उनका सपना अखिरकार पूरा हो गया क्योंकि उन्होंने अपने करीबी दोस्तों और परिवार की मौझूदगी में निसारावल से साधी कर ली नौईडा में करन के माता पितागे निबास पर पांच दिपसे उच्छब में साधी हुई उसके बाद 2017 में करन और निसारावल जी के एक बच्चे का जन्म हुआ जैसा कि आप देख सकते हो ये है करन महरा जी के रियल सन एंड गाइसन का नेम है कावेस महरा और ये अभी 3 साल के हो चुके हैं तो गाइस यार वीडियो फ्लाल के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और गाइस वीडियो के नीचे एक कमेंट करके जरूर जानना क्योंकि आपकी हर कमेंट हमारे बहुत मायने रखती है तो चलिए गाइस मिलते हैं कोई सी नेक्ष्ट वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई टेक केर धन्यवाद